गैस हम लोग बात करेंगे basic countries के बारे में, इस topic के अंदर तीन चीज़ आपको पता होनी चाहिए, पहला question कि basic countries का जो group है, उसमें कौनसी कौनसी countries शामिल है, दूसरा question ये basic country का जो group तयार किया गया है, इस group का main purpose क्या है, और तीसरा question आपसे पूछा जा सकता है, कि coffin again climate summit जो है व चीज़ों के बारे में बात करते हैं, तो सबसे पहले तो एक fact आप जानो, तो 28 November 2009 को, इस दिन चार countries आकर मिली, ये चार countries कौनसी कौनसी है, ब्राजील, South Africa, India and China, ये आकर मिली और इन्होंने agreement sign किया, और ये basic group तयार हुआ, तो ये चीज़ आप थोड़ा सा ध्यान में रखि कि ये चार country कौनसी कौनसी है, इनके नाम और 2009 मी group तयार हुआ, अब ये चारों ने जो है, वो commit किया, कि ये मिलकर काम करेंगे, they will act jointly at Coffingen Climate Summit, including a possible united walkout if their common minimum position was not met by developed nation, तो देखिए, इन्होंने बोला कि हम Coffingen Climate Summit पर मिलकर जो है, वो काम करेंगे, बट अगर हमारी minimum requirements जो है, वो fulfill नहीं करी, अगर developed countries ने, तो हम एक प्रकार से ये संकेत था, कि हम उनके against जो है, वो protest करेंगे, तो ये चीज़ जो है, वो यहाँ पर बताई गई, और इसके अलाबा, ये जो उभरता हुआ, जो चार countries का हमें देखने को मिला था, इसका नेत् agreement जो है, या फिर ये aligns जो है, वो complete हुआ, और इसके अलाबा, ये group की अगर बात करेगा, तो ये group का main target क्या है, तो इसको आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, इस group का target ये है, कि ये जो emission, carbon dioxide का emission बोल लो आप, या pollutants का emission बोल लो आप, तो ये चाहते हैं कि आप emission को reduce करन trees, जो है वो amount याने की, पैसा जो है वो दे, finance करें, funding जो है वो करें, तो ये दो चीज में ली इनकी हमें देखने को बिलती है, अब देखिए, coffin gain summit किस से associated है, ये question आएगा, तो climate change के impact को reduce करने से associated coffin gain summit है, दूसरी चीज़ अगर पूछती जाए कि basic group का main objective क्या है, तो ये climate change का ही आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, कि climate change या फिर climate की जो impacts है, उसको reduce करने के लिए, plus कि developing countries को developed countries जो है, जो developed countries है, वो developing countries को fund करें, जिससे कि developing countries climate change को जो है वो, या फिर climate change की जो impacts है, weather की जो impacts उसको reduce करने के लिए capable बन सकें, तो ये कुछ important points है, इस topic से related, जो कि आपको रुकना है,